स्टोरी है एक ऐसे स्टूडेंट की जो अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में फेल करता है विद 176 मार्क्स और ये वो मोमेंट है जहां पर उसके पेरेंट्स, उसके फ्रेंड्स, उसके रिलेटिव सब उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं ये बोलकर, यार तूने एक टफेस्ट एग्जाम दिया है, क्या हो गया अगर तू फेल कर गया। और इन सबसे ऊपर उस बच्चे का अपने आप पर बिलीव होता है कि हाँ यार, ये कोई ट्वेल्थ का बोर्ड नहीं था, ये इंडिया का टफेस्ट एग्जाम था जो मैं शायद से क्रैक नहीं कर पाया। तो पूरी हिम्मत जुटाकर घर वालों का सपोर्ट देखते हुए वो अगले छह महीने लगाने को वापस से तैयार होता है कि कोई ना, इस छह महीने में तो हर हाल में फोड़ देना है। और यहीं पर सिनेरियो चेंज होता है। अगला अटेम्प्ट, वो अपना दूसरा अटेम्प्ट लिखता है पूरी शिद्दत के साथ अगले छह महीने लगाकर और वापस से फेल करता है विद 184 मार्क्स। और यहां पर उसके पेरेंट्स का सपोर्ट, उसके फ्रेंड्स, उसके रिलेटिव का जो बिलीव सिस्टम था और उसका खुद का इमोशनल ब्रेकडाउन स्टार्ट होता है। लेकिन वो अपनी पूरी हिम्मत वापस से जुटाता है और अपना थर्ड अटेम्प्ट लिखता है। और इस थर्ड अटेम्प्ट में जो उसको मार्क्स मिलते हैं वो बहुत ही इंस्पायरिंग है, 300 प्लस मार्क्स, 308 नंबर। तो ये जो स्टोरी मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, ये आ, शब्द मेरे हैं, है ना, बोल मैं रहा हूं, बट ये सारा का सारा कन्वर्सेशन मैंने अपने उस फ्यूचर से स्लॉट वन के स्टूडेंट से लिया है जिसका ये रियल मार्क्स है, है ना। और आपके लिए बहुत ही ड्रामेटिक होगा, लेकिन सच बात यह है कि ये रियल और बड़ी इंस्पायरिंग स्टोरी होगी। मुझे इस स्टोरी ने बहुत इंस्पायर करा है और ये रीजन है कि इस वीडियो के साथ मैं आप सब तक पहुंच रहा हूं, है ना। आइए बात करते हैं। सो अगर आप CA foundation जून 2023 एग्जाम लिख रहे हैं तो जो मार्क्स मैंने आपसे बताए हैं, पहले आप ये मार्क्स देख लीजिए, है ना। First attempt 176 marks, second attempt 184 marks and third attempt 301 marks. एक बच्चे के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है जब वो अपना री अटेम्प्ट लिख रहा होता है, जब उसके तमगे पे लग जाता है कि वो एक रिपीटर है, है ना। क्यों सर? उसके फैमिली वाले भी काफी हद तक सपोर्ट नहीं कर पाते हैं, वो भी डाउट में आते हैं, वो ये पूछना शुरू कर देते हैं, यार तेरे से हो तो जाएगा ना। और यहां से स्टार्ट होती है इमोशनल ब्रेकडाउन की जर्नी, वो बच्चा किसी से शेयर तक नहीं कर सकता। बट मेरा ये प्राउड रहा कि मेरे लिए वो मेरे फ्यूचर से स्लॉट वन का बच्चा बना, है ना, और उसने मुझे रिजल्ट ला के दिया है। मैं हमेशा बोलता हूं कि जब कोई बच्चा इस लेवल पे मार्क्स लाता है तो उसमें मेरा एफर्ट कुछ नहीं है, ये सारा का सारा एफर्ट क्या हुआ उसका है। क्योंकि अगर ऐसा होता है तो ये मेरे लिए बहुत ही प्राउड फीलिंग होती है। आइए बात करते हैं। तो मैं आज आपको इस वीडियो के थ्रू वो रीजन बता रहा हूं जिस रीजन की वजह से उसका फर्स्ट अटेम्प्ट लगता है, उसके सेकंड अटेम्प्ट लगते हैं और वो बनता है हमारा फ्यूचर स्लॉट वन का बच्चा, और उसके थर्ड अटेम्प्ट में उसको मिलते हैं थ्री मार्क्स। बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी है और मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, इसमें जो कुछ भी कंटेक्स्ट मैं आपको दे रहा हूं ये सब का सब उस बच्चे से मैंने पूछा है, उस बच्चे ने हमसे शेयर करा है, मैं आप तक पहुंचा रहा हूं सो that आप ये बिलीव कर पाओ कि अगर आपने भी सच में डीसीडी फॉलो कर लिया तो रिजल्ट बहुत छोटी बात होगी। आइए देखिए प्रिंसिपल क्या है। किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो ये तीन है। फोकस आपका अपने काम पर, हार्डवर्क जो कि रिक्वायर्ड होगा, और मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसिस्टेंसी। अगर किसी बच्चे की किसी भी एग्जामिनेशन में कंसिस्टेंसी का ब्रेकडाउन होगा तो रिजल्ट ब्रेकडाउन होगा, है ना, भले वो ऊपर की दो चीजें लगा ली जाए। आइए जनाब बढ़ते हैं आगे। अब आपको याद होगा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, वीडियो को यहीं पे पॉज करिए, ये सेशन लाइव ना लेके मैं आपके थ्रू शेयर करूं वीडियो के फॉर्मेट में, मैं बहुत क्रिस्टल क्लियर रख सकूं जो मैसेज मैं आप तक देना चाहता हूं। अगर आपका वीडियो स्किप करने का मन है, भगाने का मन है, तो मेक श्योर करें कि वीडियो पूरा जरूर देखें, है ना। नई मोमेंट है अभी छोड़ दीजिए, बट जब वीडियो देखिए तो पूरा देखिए सो that वो मैसेज आप तक कन्वे हो सके। और हाँ, किसी एक बच्चे से वीडियो शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आपको नहीं मालूम किसके लिए इंस्पिरेशन बने और ये रिजल्ट उसके भी लाइफ में कुछ चेंज ला सके। जरा देखिए, चैलेंज योरसेल्फ, ये सबसे पहला कोट है। सर आपको अपने आप को चैलेंज करना पड़ेगा। याद करिए जब हमने रिसेंटली सेवन डेज का चैलेंज लिया था पचास नंबर के लिए, है ना, इसकी रेटिंग बड़ी हाई थी। सो, इसमें तीन चीजें फॉलो करनी थी, आपका डेडिकेशन, आपका कमिटमेंट और वो डिसिप्लिन जो सात दिन में पचास नंबर अचीव करने के लिए इंपॉर्टेंट हो, वो कंसेप्चुअल हो, वो रिवीजन हो, वो आपका चैप्टर टेस्ट सीरीज हो, है ना। तो आपकी क्या लर्निंग रही वो आप मुझे कमेंट में जरूर से बताइए। अभी के अभी वीडियो पॉज करके मैं अपनी लर्निंग बताता हूं। अगर याद हो सेवन डेज चैलेंज से पहले तो हम सात दिन में छह लाइव सेशन कर रहे थे, मतलब साफ है एक दिन का एक लाइव सेशन, आप समझ पा रहे हो ना। लेकिन इस मोमेंट पे क्या हुआ, सबसे पहले आपको चैलेंज देने से पहले मैंने खुद को चैलेंज दिया, क्या मैं सेवन डेज का चैलेंज ले सकता हूं, क्या मैं दिन के तीन लाइव सेशन कर सकता हूं, क्योंकि तीन लाइव सेशन करने में लगभग साढ़े चार से पांच घंटे लाइव रहना, उस साढ़े चार से पांच घंटे लाइव रहने के लिए उसकी पहले से प्लानिंग करना, और तो और जो भी चैप्टर कंप्लीट कर रहे हो उसका आपका टेस्ट लेना, आपको सोल्यूशन देना, ये सात दिन क्या मैं डेडिकेटेड वे में इन बच्चों को दे सकता हूं जो जून अटेम्प्ट लिखने वाले हैं। तो जब मैंने अपने आप की लर्निंग सीखी, क्या सच में अगर सात दिन मैं पैशनेट हो सकता हूं तो बच्चा जिसका अटेम्प्ट है वो तो जरूर करना चाहिए, है ना। अब बात करते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट जो आप जानना चाहते हैं, रीजन बिहाइंड, है ना। मैं फिर से रिपीट करूंगा, यहां जो कुछ भी लिखा हुआ है ये सारा का सारा उस बच्चे से शेयर किया हुआ है। उस बच्चे ने मेरे से कन्वर्सेशन के दौरान मैंने उससे सच में पूछी है बात, यार जून 2023 अटेम्प्ट वालों को मुझे आपकी बातें शेयर करनी है, आपका क्या रीजन रहा दो बार अटेम्प्ट लग के तीसरे अटेम्प्ट में इतने ज्यादा मार्क्स लाने का, तो क्या आप इसके लिए रेडी हैं, है ना। Are you doing all this, क्या आप ऐसा कुछ कर रहे हैं या फिर आप रेडी हैं ऐसा कुछ करने के लिए। आइए बात करते हैं।
और हाँ, जो रिजल्ट है मैं आपसे टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। जो बच्चा नया है प्लीज टेलीग्राम पे सर्च करें CTC classes, आपका बिलीफ सिस्टम बहुत स्ट्रांग होगा, है ना। इस वीडियो को सिर्फ वीडियो के तरीके से मत देखिएगा, एक बच्चे की इंस्पायरिंग स्टोरी है जो मैं आपके थ्रू शेयर कर रहा हूं। आप हमेशा देखो, आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि किसी ऑल इंडिया रैंक 1, 2, 3 या किसी भी ऑल इंडिया रैंक का मैंने इंटरव्यू लिया हो। हमारे पास भी मार्क्स हैं 357 है ना, 368, ऐसे मार्क्स हमें भी मिले हैं जो हमारे फ्यूचर स्लॉट 1, स्लॉट 2 के बच्चे लाए हैं। बट स्टिल आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मैंने किसी बच्चे का नाम लेके उसका पूरा डेटा आपसे इंटरव्यू के फॉर्म में शेयर किया हो। ये फर्स्ट टाइम है, है ना, सीटीसी क्लास पे, क्योंकि जून 2023 के बच्चे वो हैं जो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं अपने ग्रेजुएशन इंटर एग्जामिनेशन लिखने में, और वो मेजॉरिटी है जो रिपीटर है, है ना। तो आपसे शेयर कर रहा हूं, बहुत ध्यान समझिए। सबसे पहली बात, जब उस बच्चे का फर्स्ट अटेम्प्ट लिखता है, लगता है, वो क्या करता है, उसने सारी बातें शेयर करी हैं कि सर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट क्यों लगा, सेकंड क्यों लगा, और तीसरे में मैं 300 प्लस नंबर लाया कैसे। आइए देखते हैं। सबसे पहला अटेम्प्ट लगने की रीजन, रीजन पर बहुत ध्यान से फोकस रखिएगा। Over confidence. Sir over confidence किस लिए? क्योंकि जब आप क्लास ट्वेल्थ से फर्स्ट टाइम आते हो ना, तो आपको ऐसा लगता है कि यार क्या है इसमें, ऐसा क्या है, वही तो कोर्स है। क्योंकि आधे लोग आपको समझा रहे तो कोर्स सब कुछ सेम है, तो आप ओवर कॉन्फिडेंट होते हो। सेकंड नंबर पे अंडर एस्टिमेट द एग्जाम, आप एग्जाम को अंडर एस्टिमेट कर लेते हो कि क्या ही करना है इसमें, इकोनॉमिक्स में सीधे एमसीक्यू है, मैथमेटिक्स एमसीक्यू है, अकाउंट का 80-90% सिलेबस तो क्लास 11 ट्वेल्थ वाला है, अपन तो चीर देंगे। लॉ में है ही क्या, पूरे एग्जाम्पल समझ में आ ही रहे हैं, है ना, राइटिंग प्रैक्टिस नहीं है, है ना। आइए थर्ड वन, बैकलॉग। आप एक क्लास छोड़ते हैं, दो क्लास छोड़ते हैं, तीन क्लास छोड़ते हैं और आपका इतना बैकलॉग लग जाता है कि आप चाह के भी कवर नहीं कर पाते हैं। और ये तो आपने रिसेंट 7 डेज चैलेंज में भी एक्सपीरियंस किया होगा कि डे 1 पर इतने सारे बच्चे लाइव रहे, है ना, लगभग 10,000 बच्चों ने डे 1 की क्लास देखी। डे 2 पे आते थे कम हुए, डे 3 पे और कम, 4 पे और कम, 6 पे और कम, 7 पे और ज्यादा कम। तो ये आप समझ पा रहे होगे बहुत ही बेहतर तरीके से। आइए जनाब बढ़ते हैं आगे। अब ये फर्स्ट टाइम लगने के पीछे का रीजन आप समझ गए, है ना। अब बारी आप ये जानो कि उस बच्चे का सेकंड अटेम्प्ट क्यों लगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये सारी बातें उस बच्चे ने हमसे शेयर करी हैं, ध्यान दीजिए, है ना। डिड नॉट स्टडी, फोकस नहीं था सर क्लास पर, अपने कंसेप्ट पर, अपनी लर्निंग पर फोकस नहीं है। पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं नहीं पता, फोकस की क्लैरिटी नहीं है। एम क्या है सेकंड अटेम्प्ट बच्चे का एम ही था बस पास कर जाएं किसी वजह से, कैसे भी करके पास हो जाएं। तो एम था 200 प्लस लाना, 184 आया, फेल हो गया। तीसरे पे चलते हैं, lack of self analysis. Self analysis नहीं किया जा रहा, कैसे होगा सेल्फ एनालिसिस, होगा कैसे इस CA फाउंडेशन जर्नी में? बड़े सीधे तरीके हैं। आप चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज लिख रहे हो, आप पेपर लिख रहे हो, आप ये जब कर रहे होते हैं तो आपको एक्चुअल में पता लगता है कि आपकी प्रिपरेशन कहाँ है और रिक्वायरमेंट कितनी है। समझ पा रहे हो? आगे बढ़ते हैं।
कोई गाइडेंस नहीं, कोई मैपिंग नहीं, कोई टारगेट नहीं। सर ये कब हो पाता है? समझिए, हमने फ्यूचर स्लॉट वन की बात करी है ना, उस बच्चे को लिया। अब ये कैसे हमें लगा कि यार दो अटेम्प्ट लिख चुका है, तीसरा अटेम्प्ट लिखना है। एक बात समझिए, एवरेज स्टूडेंट को कोई भी इंस्टीट्यूट प्रायोरिटी नहीं देता एक्सेप्ट CTC classes. क्यों सर? एवरेज स्टूडेंट वो स्टूडेंट है जिसमें आग बहुत है, उसे एक रोड मैप की जरूरत है कि तुम इस तरीके से करो, हो जाओगे, हंड्रेड परसेंट हो जाओगे। बट बीइंग अ टीचर मैं आपको बता सकता हूं, मैं आपके साथ काम कर सकता हूं, बट एट द एंड लिखना आपको पड़ेगा एग्जाम हॉल में जाकर, है ना, वहां मैं नहीं जा सकता, ये ड्रॉबैक रहेगा हमारे साथ। तो जब मैं आपको एक रोड मैप देता हूं, आपको ऐसे ऐसे काम करना है, चार पेपर में दो पेपर, ये स्ट्रेंथ बनानी है, आपको अपने अकॉर्डिंग चलना है। अगर सौ नंबर एक रिपीटर के पास हमेशा एक एज होता है फ्रेशर के मुकाबले कि वो सबसे ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकता है, लेकिन अगर वो चाहता है तो कंडीशन अप्लाई है। आइए, कोई टारगेट नहीं, तो यहां पर अगेन फिर से वापस सिनेरियो सेम होता है, बच्चा फेल होता है, बट थर्ड अटेम्प्ट है और बच्चा हमारा फ्यूचर से स्लॉट वन का बच्चा है। अब जरा ध्यान दीजिए, अब हो क्या रहा है, उसकी स्टडी प्रॉपर जा रही है, है ना, फोकस होकर समझिएगा चीजों को, स्टडी प्रॉपर जा रही है। अकाउंट्स में उसने सब्जेक्ट वाइज भी मुझे बताया था, ये सबसे बेस्ट पार्ट था मुझे। इवन उसने ये भी बोला सर आप कॉल पे बात करो तो और ज्यादा बेहतर कर सकते हो, बट टाइम की शॉर्टेज की वजह से मैं वो तो नहीं कर सका, बट स्टिल जो बात उसने बताई मैं उसको बहुत प्योरली लिख रहा हूँ। एक दो पॉइंट शायद मेरे ऐड होंगे, बाकी सारे उसके होंगे जहां तक मुझे ध्यान है। ओके, एक ही दो पॉइंट मेरे एडिशन में होंगे। सो अकाउंट्स में मॉड्यूल के क्वेश्चन दो बार से ज्यादा बार सॉल्व किए, बहुत ध्यान समझिएगा। लॉ में राइटिंग दो बार से ज्यादा करी और रीडिंग पांच बार से ज्यादा करी उस बच्चे ने। आप क्या करते हो, वीडियोस देखते हो, रीड नहीं कर रहे। वीडियो देखने के बिफोर आफ्टर इफेक्ट कितनी बार बोला है, करिए, लिखिए, पेपर कर रहे तो करना पड़ेगा ना। इको एनबीसी के reading and practice more than four times, जो मॉड्यूल है उसको चार बार से ज्यादा रीड करा गया है, एमसीक्यू में प्रैक्टिस करा गया। आप सबको पता है अगर पेपर एमसीक्यू बेस्ड है that means लिखना बहुत नहीं है, बट जब रीडिंग कर ली उसके एमसीक्यू उठाए तो उसमें सर्कल तो बनाए ना एमसीक्यू बुकलेट में, है ना। आगे बढ़ते हैं, मैथमेटिक्स में each concept and question for at least 75 marks, 75 marks का टारगेट मिनिमम होना चाहिए जिसको हम हिट कर रहे हो, और उस पर कंसेप्ट में बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हो, हजार बार करी गई चीजें, है ना, और प्योर एफर्ट के साथ नहीं, कोई फायदा नहीं है। सौ नंबर की तैयारी कर ले, सौ नंबर की पढ़ाई कर ले रहे हैं, तैयारी नहीं कर रहे, पढ़ ले रहे हैं, कोई फायदा नहीं। बट 75 मार्क्स जो पढ़ा वो श्योर शॉट है कि इसमें से आएगा तो अपन फोड़ के आएंगे। ये एक डेडिकेशन है। आगे बढ़ते हैं, अब सबसे इंपॉर्टेंट जहां पर बच्चा मिस कर जाता है, ध्यान दीजिए, chapter test series, 25 chapter test series लिखिए, आप डाउट में आ जाओगे इतना ही सुन के। 25 चैप्टर टेस्ट सीरीज बहुत आसान है। कैसे सर? 12-15 चैप्टर तो अकाउंट्स की लगा लो आप, है ना, 5 से 6 चैप्टर आप लॉ के लगा लो, और यही लगभग 11 चैप्टर इको एंड बीसी के लगा लो, तो 25 से ज्यादा हो रहे हैं, बट बच्चे ने स्टिल 25 चैप्टर टेस्ट सीरीज लिखी है। ये प्योर है। मैं ये, ये भी बोल सकता सर मैंने 40 लिख ली, हम तो वही प्रोवाइड कर देते, बट इसने 25 लिखी है। आगे बढ़ते हैं, Full flag paper, mock test, चार चार पेपर लिख डाले सब्जेक्ट्स के, चार चार पेपर बहुत बड़ी बात होती है जब आप प्योरली लिखते हैं, विद प्रैक्टिस लिखते, सिर्फ पेपर नहीं लिख रहे, एक पेपर लिखा और आपको लगा नहीं यार कहीं कहीं कमी रह रही है, वापस से बैठे पढ़ने, वापस से रिवीजन करा, वापस से कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग करी और दोबारा पेपर को, दूसरा पेपर जो है एक से दो दिन तीन दिन का गैप लिया और फिर से पेपर लिखने बैठे और पहली परफॉर्मेंस से दूसरी परफॉर्मेंस को एनालिसिस करा कि क्या हम बेहतर कर पा रहे हैं। अगर हाँ तो मजा आ रही, नहीं तो क्यों नहीं, रीजन पता होना चाहिए, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। अगला, इन सबको करते हुए now it's a result time. So proud future से स्लॉट वन स्टूडेंट, ये मेरे लिए भी बहुत प्राउड की बात थी, है ना। नाम आपके सामने है राजीव लालवानी, 308 मार्क्स, दिसंबर 2022 अटेम्प्ट। अब आपकी बारी है जून 2023 अटेम्प्ट लिखने की। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा कि आप सच में रेडी हैं किस बात के लिए, इतने एफर्ट्स लगाने के लिए। और अगर आप सच में इतने एफर्ट्स लगा रहे हैं तो आपको बिलीव होना चाहिए, पेपर जिस लेवल का बनाना हो बना लें, आप 101% पास जरूर कर जाएंगे। Wish you all the very best. और ये याद रखना, मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम अकेले नहीं हो।